स्री कृष्ण का नईया लाल कीज़े स्री निजानन्द स्वामी कीज़े स्री प्राणना थे प्यारे कीज़े आज का प्रसंग प्रकास हिंदी गरंथका एकतिस्वा प्रकर्ण बेहद गानी उसके बैल इस चौपाई तक हो चुकी है तरचालस में चौपाई से आज का प्रसंग आगे बढ़ेगा पहले वाले चौपाई को दो राते हैं एह द्रश्टान ते समझियो राह राख्या इन बिध एवल माया देखियो आवरे ऐसी की ड़ साथ चल्या सबवतना स्रिक्रिष्न का नईया लाल की जया तो यहाँ पर एक द्रिष्टान इससे पूर्व एक द्रिष्टान तसे समझाया जैसे ब्रह्मा जी ने बच्छडों का अपरण किया ग्वाल बालों का अपरण किया और उनको एक गुपा में रख दिया तो इधर क्रिष्न जी ने वैसे के वैसे ग्वाल बाल वैसे के वैसे बच्छडे इस आरे इस रिष्टी उन्होंने वैसे बना दी तो ब्रह्मा जी देखते रहा गए यह क्या हुआ वास्चरी में पड़े गए फिर जाकर के उन्होंने माफी मागे दी तो इधर वियापर स्रेप्रान्ना जी समझाना चाह रहे हैं कि जैसे ब्रह्मा जी ने बच्छडों का अपरण किया तो वैसे के वैसे बच्छडे वैसे के वैसे गवाल बाल किसी को कुछ भनत तक नहीं पड़ी ऐसी व्यवस्ता जैसी थी वैसी की वैसी वैसी व्यवस्ता कंटीनियू श्रक्रिष्ण जी ने आगे कर दी थी ऐसे ही इधर भी जैसा ब्रह्मान पहले बना था वैसे का वैसे और वैसे सक्खिया वैसे व्यवस्ता सारी की सारी वैकी वै आगे बढ़ा दी तो यह प्रतिविंब लिला इस प्रकार्शी हुई है तो यहाँ पर यह समझाना चाह रहे हैं साथ चल्या सववतन सब ब्रह्मात्मा यह तो अपने धाम में जागरत हुई पूर्ण रूप से तो जागरत नहीं हुई थी लेकिन उन्होंने श्रक्रिष्ण जी से मांग की अब आप हमें वैसे स्थान पर ले जाए उस देश में ले जाए जहां कभी भी यूग ना होता हो तो अक्षराति धामधनी ने स्री कृष्ण जी ने उनको परमधाम में मनों जागरत हो रहे हैं उनको परमधाम का थोड़ा सा ख्याल हो रहा था इतने में फिर उनके मन में ये बात होई कि राजी ने तो कहा था तुम माया में जाओगे खिल देखती हुए सब कुछ भूल जाओगे मुझे भी भूल जाओगे तुम स्वैम को भी भूल जाओगे परमधाम को भी भूल जाओगे और ऐसे ऐसे तुम कहां के कहां हो जाओगे ये ऐसा तो इतना तो कुछ बना नहीं ऐसे कुछ ब्रमात्माओं के मन में ये भाव हुई उसमें कहते हैं कि जो तामस सुभावाली ब्रमात्माओं थी उनके मन में ये भाव आ गए कि जैसे अक्षराति धाम धनी ने हमें डर दिखाया था, उस प्रकार का भया वह द्रिश्य ये तो हमने देखा नहीं, हम सब साथ में रहे, हमारे धनी साथ में रहे, बीच में थोड़ा सा बियोग हुआ, थोड़ा सा दुख हुआ, दुख थोड़ा देख लिया, लेकिन जित रिष्टी के रचना हुई, तो उस रिष्टी के रचना जैसी पहले थी वैसी की वैसी हुई है, उसमें कोई फेरफार देखता नहीं, किसी को पता नहीं चला, वो तो अक्षराति धाम धनी कोई पता है कि जन्होंने ये परिवर्तन किया है, बाकि दूसरे लोगों को पता नहीं चला, अक्षराति पूर्णब्रम परमात्मा और अक्षराप्रमा उनको पता था, बाकि लोगों को पता नहीं था, यहां पर ये समझा रहे हैं कि जैसे रास के बाद में एक तो ब्रमात्मा ये परमधाम की और गई, दूसरे तरफ वो गई, तो अपने प्यू के साथ अक्षराति धाम दने के साथ में परमधाम गई, तो दूसरे तरफ क्या है कि ब्रमात्मा रास भी खेल रही है, क्योंकि अक्षर ब्रमा ने रास लेला को अपने रिधाय में अंकित किया, अंतस्करन में अंकित किया, तो अक्षर ब्रमा अविनाशी है, तो वहां पर खेलती दूसरे तरफ खेल भी रही है और तीसरे तरफ इत उटे प्रभाता ब्रह्मा अत्माओं की इच्छा बांकी रही तो अक्षराति धामदनी ने अक्षर ब्रह्मा को आदिश दिया अब ब्रह्मान्य को पहले जैसा था कालमाय का ब्रह्मान्य वैसे के वैसे इसको आगे बढ़ाओ तो अक्सर ब्रह्मन ने उसको आगे बढ़ाया तो जैसे रात को राच लेला करके तो सुबह घर में जाकरके सोई हुई हो और वहाँ पर उठी हो इस तरह से ब्रह्मा आत्मा है मतलब जो ब्रज की गोपिया है तो इदर जो लेला आगे बढ़ी तो उसमें उदर कृष्ण जी की बंची सुन करके लेला करने जा रही थी तो ऐसे में वहाँ चालो ये लेला रंब हुई तो फिर कृष्ण जी ने बंची भी बजाई रास की लीला भी की और फिर वापस घर चली गई और वहाँ जा करके फिर सुबा उठ गई सुबा उठने पर उनको लगा कि हमने रात में कुछ ऐसा देखा ऐसा ख्याल आया तो ना तो वहाँ के गवाल बालों को पता चला कि हमारे घर से ये सब गोपियां वहाँ चली गई थी रास को बिरनावन में चली गई थी फिर कब आई तो इस तरह से उनको ना किसी को कुछ ख्याल आया और इन गोपियों को भी ये लगा कि हमने रात में कुछ देखा और सुबा उठने पर उनको लगा रात में कुछ देखा शुपन जैसा उनको थोड़ा थोड़ा ख्याल आ गया तो अब देखें एक तरफ ब्रह्मा आत्मा परमधा में जागरत हो रही है तो दुसरे तरफ अक्षर ब्रह्मा के रिदाय में वो लिला अंकित हुई है तो लिला चल रही है ब्रह्मा आत्मा उधर खेलती हुई नजर आ रही है और तीसरे तरफ इदर प्रतिभिंब लिला म तो सब सक्यां मतलब वहाँ पर जैसे ब्रज की गोपियां जैसी थी उस तरह से वहाँ पर जागवी रही है सुबा तो यह अलग-अलग प्रकार के दृश्य तो यहाँ देख रहे हैं तो यह सब दृश्य सही होते हुए भी लोगों को इसके विशाय में ख्याल नहीं है तो रास लीला अक्षरात दामदनी ने की है ये लोगों को ख्याल नहीं है तो बांकी जो प्रतिवम्ब की लीला हुई है तो बेदरिचा को दिखाने के लिए उसके विश्य में दूसरे लोगों को थोड़ा थोड़ा ख्याल है नर्शी मेता ने भी इसी लीला को समझने के लिए प्रहत्न किया था ये बात यहां पर सुरे प्राणनाजी समझा रहे है सोई गोकुल जमुना तट गोकुल वही गोकुल गाउं ये मुना जी वही ये मुना के किनारा वही जाने सोई ब्रजवासी ब्रजवासी ओं को लगा कि हम वही हैं पहले भी हमने कई वर्षों तक जैसे 11 वर्षों तक की लीला हैं थी तो उसी प्रकार की लीला हम करते आए हैं ऐसा ही उनको लगा कि वो तो मानो सो करके उठे हुए हो तो वो सारी की सारी बाते उनको उस तरह से लगी तो जैसे हम अभी तक करते हुए आए हैं बाकी ये तो स्रिष्टी पूरी ही बदली हुई है किन्तो किसी को भी ये पता नहीं चला रास लिला जाने खेल के मानो रास लिला खेल के इता आए उलासी तो यहां उठ गए उठने पर उनका मन आनंदित हो रहा है कि अरे हमने रास लिला भी खेली थी सुपन में खेली हो इस तरह से उनको फिल होने लगा तो जाने सोई ब्रहमांड तो ब्रह्मान्ड वही है वैसा ही ब्रह्मान्ड लगा उनको कुछ अलग ब्रह्मान्ड ऐसा लगा है जो खेला थसरा अभी तक जैसी लेला कर रहे थे वही कह वही वही चीज वही वश्तुएं वही घर सब कुछ वैसे का वैसे उनको लगा ये ब्रह्मान जो उपज्या ये ब्रह्मान जो तीसरी बार उपन्न हुआ है ऐसी रहे अदा जो पहली बार का था उसी प्रकार का ही ये तीसरी बार प्रकट हुआ है इसलिए इस प्रकार से प्रकट हुआ है ये समझा रहे हैं इस अदा में इस प्रकार से इस रूप में ये प्रकट हुआ है दो ब्रह्मान बीच में दोनों ब्रह्मानों के बीच में पहले का काल माया और फिर दुबारा होने वाला काल माया बीच में योगमाय का तो अलगी एपिसोड था तो वो तो पूरा हो गया तो बीच में ये जो प्रतिबिम्म लिला बीच में रखी है तो वो प्रतिबिम्म लिला है तो दो ब्रमान्ड बीच में सेर राख्या सार असली रासलिला को समझाने के लिए एक मरग के रूप में रखा ख़वर ना पड़ी काहो को किसी को भी इसकी भनक तक ना पड़ी किसी को इसका पता नहीं चला बेहद का वार ये बेहद का द्वार है तो ये किसी को मालूमी नहीं पड़ा है इतफेर उठे जो प्रतिविम्ब यामे साथ पीओ जब प्रतिविम्ब लिला होती है तो उसमें तो रास के बाद में पुनहां ब्रहमात्माएं स्रेकृष्णा फिर ब्रजमंडल में प्रकट होते हैं मतलब प्रतिविम्म लेला हुई तो उन सब को लगा के रात में हम लोगों ने कुछ किया था किन्तो सुबह उठने पर जैसे इसमें उठते हैं जागरत होते हैं तो उनको हमने ऐसा कुछ किया था इतना ही उनको ख्याल आता है बाकि क्या था क्या नहीं ये कुछ भी उनको ख्याल नहीं होता है तो वो हमने ऐसा किया ऐसा किया वो याद या कर करके सब प्रसन नहोते हैं आनन दित होते हैं ऐसी बात है इतफेरा उठे जो प्रतिविम्बर यामे साथ पीऊ खेल आए जाने हम नहीं इनको लगता है कि खेल करके आए हैं रास लिला करके हम आए हैं लेकिन उनको ये है कि उनको लगता है पता नहीं कि इसने क्या किया इस तरह का उनको फिल हो रहा है सुपन में ऐसा कुछ हो रहा था और उन्होंने ऐसा देखा है ऐसा है इन लोगों के मन में फिल हुआ दोखा रहा जीओ तो इसलिए इनके मन में इस प्रकार की ये क्या लिला हुई कैसा है हमने देखा कैसे हम खेले थे इस प्रकार के उनके मन में वो संदेया थोड़ा सा बना रहा दोखा इनों का भी ना मिट्या उनका भी धोखा उनकी भी चाहना ये मिटी नहीं तो कहा करें और तो दूसरे लोग हैं उनकी चाहना कैसे मिट पाएगी इसलिए तो ये थोड़ा-थोड़ा इनके मन में ये रहा कि क्या हुआ था, कैसे हुआ था जानने की, समझने की चाहना होई किन तो सपष्टे करण वहां पर हुआ नहीं तो यहां पर ये कहना चाह रहे हैं कि जो रास लीला हुई है वो बेहद भूमिका की लीला तो यहां नस्वर जगत में हुई है तो इसके लिए कह रहे हैं बेहद बानी के माएने बेहद बचनों का आर्था है वहां कियों हो बे दूजे ठोवर दूसरे स्थान पर कैसे प्राप्त होंगे जो आनंद वहां मिला है वो वहीं पर ही मिलेगा दूसरे स्थान पर ये आनंद मिलने वाला नहीं है यों साथ पिछला आया इत इन दर्वाजे इस प्रकार पिछला साथ करताथ पर ये है कि ये प्रतिविम्म लिला के सक्षिया इत इन दर्वाजे इसी प्रतिविम्म लिला के मार्गस से उनको ये ये प्रतिविम्म लिला के मार्दियम से उन लोगों को ये थोड़ा सा समझा दिया गया मुल साथ है फिर आवशी तो जो प्रतिविम्म लिला के साथ है वही साथ फिर साथ दिन तक गुकुल की लीला में रहे चार दिन मतुरा की लीला में रहे और उसके बाद में गौाल बाल बगर सब लोट गए ब्रज को फिर स्रेक्रिशन जी मतुरा में आकेले ही रा जाती है उसके बाद की लीला है वो अवतार लीला है इसलिए तो यहां पर थोड़ा कुछ समझाया गया कि अक्षराति धामदने पूर्ण अब्रभ्म परमात्मा के विश्य में हम पूरी स्रद्धा और निष्टा रख करके आगे बढ़ते हैं तो वो हमारे कोई भी कारिये पूर्ण कर देते हैं बात हमें मालूमी नहीं है उसको भी वो पूर्ण कर देते हैं उन्द में इस प्रकार की विश्य श्रक्षमता होती है मूल साथ है फिर आवसी मूल ब्रमात्मा के तीसरी कालमाया के ब्रह्मान में दुनिया के दुख सुक देखने के लिए फिर आएंगी तो ब्रमात्माएं सद्गुरु के प्राकट्य के समय पर साथ साथ आई है सद्गुरु के प्राकट्य के संदरव में कहते हैं जब सद्गुरु दुनिया में आए तो ब्रमात्माएं भी उनके साथ में आई एक या जिनकाजे तो ये कालमाया का तेसरा ब्रह्मान ने जिन लोगों के लिए बनाया गया है तो ओ ब्रह्मा आत्माएं फिर बाद में आएंगी इस समय आई नहीं थी ये बात यहां पर समझा रहे हैं क्या जाने हद के जीवडे इस परिवर्तन्शिल जगत अत्वाहद परिवर्तन्शिल जगत की सीमा इसके अंदर रहा करके जिनोंने भी अद्दिन किया है तो उनमें से कोई भी बेहद की बात नहीं कर पाएंगे बेहद की बातें तो वो समझेंगे नहीं तो फिर करेंगे कैसे रास में खेले अखंड एत उठे प्रभाते तो रास लिला भी उन्होंने खेली वो भी अखंड है अक्षर ब्रह्म के अंतक करण में वो लिला चलती ही रहती है जब तक अक्षर ब्रह्म का स्वर्व रहेगा तब तक ये लिला चलती रहेगी इसलिए इसको अखन्ड कहा है तो इत उठे प्रभाते तो इधर तो प्रभात में तो यह सब उठ भी जाती गोपिया उठ जाती है अपने अपने घरों में खेले पिछले साथ में साथ दिन ता आई तो उसमें स्रीकृष्ण जी भी प्रकट हुई है और तो यह गोपांगनाई भी तो उन्होंने पिछले साथ के साथ में तो कई दिनों तक लिला की है तो उसमें से साथ दिन गोकुल की लिला है साथ दिन ता आई तो अक्रुर चलिया बुलाए के गुकुला करके अक्रुर ने संदिश दिया और श्रकृष्ना और बलराम को लेकर के वो चला गया पहुंचे मतुरा माही तो जैसे तो अक्रुर श्रकृष्ने जी को बुलाने के लिए आया तो श्रकृष्ने जी और बलराम और कुछ गौलबाल उनके साथ हुए और सब के सब मतुरा के अंदर पहुंच कहे तो ये जो साथ दिन की गुकुल की लिला और चार दिन मतुरा की लिला इस तरह से ग्यारा दिन की लिला संपन्न हुई है उस लिला को यहां पर समझाया जा रहा है तोलों भेश जो पियू का तब तक तो अक्षरातित का ही भेश है अब उसके बाद में तो अक्षरातित का भेश इस तरह से बनेगा तो यहां पर कहते हैं तोलों भेश जो पियू का कुबलाय पिड मार्या तो मतुरा जाने के बाद में तो उन्होंने वहां पर धनश यगें चल रहा था कंक्षने बड़े बड़े युद्दा और बीर रोगों को बलाय था तो सब के मन में यह था क्रिश्न जी यहां तो नहीं आँगे किन्तो तो क्रिश्न जी आये और आकर के फिर उन्होंने कुबलाया पिड़ाति को मारा चाणूर और मुष्टिक यह पहलमान थे इनको भी मार्दिय संगार किया जाये कंच पचाड या फिर श्रिक्रिश्न जीने जाकर के कंच को भी पचाड दिया उनको भी मात कर दिया टीक आ दिया ओगरसेन को ओगरसेन को राजति लग दिया बहे दिन चार इतने करते वे चार दिन बेतित हुई तो चौथे दिन में उन्होंने क्या किया छोड़ वशुदेव वेश उतारिया वशुदेव देवकी को बंदन मुक्त करके फिर उन्होंने अपना ग्वाल वेश उतार लिया तो कृष्ण जी और गोपियों में यदि कुछ सक्तियां रही हो तो इस समय के बाद में जैसे ही स्रिकृष्ण जी ने ज्ञान वपदेश्टी भी दिया सब कुछ दिया लेकिन जैसे स्रिकृष्ण जी ने ग्वाल वे से उतार करके नंद बाबा को लोटा दिया उसके बाद स्रिकृष्ण जी में फिर वो जो गोलो की नाथ की शक्तिय वो भी उस समय के बाद में चले जाती है उनको फिर पता चलता है कि मैं कौन हूँ किस तरह से हूँ फिर ऐसे में तो उनको ख्याल आ जाता है कि मैं तो भगवान विष्णो का अंसर हूँ अवतार रूप में हूँ फिर आयोध और रत बगरे बैकुंट से मगा लेते हैं तो कहते हैं या दिन थी अवतार अथ तब से स्रिकृष्ण जी भगवान विष्णो के अवतार के रूप में समझे जाने लगे अब यहां से लीला हद की अब यहां से हद की लीला की बात करेंगे तो सो तो सारे के सी सारे के सारे यह हद इस परिवर्दन सिल सिंसार के विष्णे में बहुत लोगों को मालूम है तो सब लोग यह बात जरूर कहेंगे पर बेहद बानी हम बिना किन्तु बेहद की बात है वो हमारे बिना दुसरा कोई नहीं बता पाएगा दुजा कौन देशी दुसरा कौन समझाएगा भाई नरसया इन पैडे खड़ा नर्शी महता इस मारगपर इस रास्ते पर मनों इसको सीरी समझेंगे तो उसके एक सोपान में नर्शी महता ने रह करके लीला बेहद गाए बेहद की लीला का प्रतिपादन करने का प्रयतन किया बलकरे अतिनी संका उन्होंने प्रयतन तो बहुत किया है मीने पैठोने जाए कि तो वो इसे तो इन्होंने ये क्या किया नर्शी महता ने गाने के लिए प्रयतन तो किया लेकिन उसको जैसे आत्मसाथ करके देख करके आत्मसाथ करके गा सकते हैं तो वो कारिये वो भी नहीं कर पाए बला करे आते निसंग का इसमें कोई संदेह नहीं कि उन्होंने इतना ज़्यादा प्रहत्न किया किन्तो उसमें उनको सफलता नहीं मिली जो बला किया नरसाय नर्शी मेहता ने जो प्रहत्न किया जितना शक्ति सामर्थ लगाई कोई करेना आओ रहे और दूसरा कोई भी व्यक्ति कर नहीं सकता है तो ऐसे इतना नर्शी मेहता ने बता है उतना दूसरा व्यक्ति बता नहीं सकता है हदके जीवे बेहदकी लीला देखिया ठोर तो नर्शी मेहता वैसे इस नस्वर जगत को संचालन करने के लिए जितनी आत्माय आई है उन में से विश्ष्ट प्रकार की और स्रेश्ट प्रकार की आत्माय किन्तु उन्होंने जितना प्रहत्न किया इतना प्रहत्न दूसरा नहीं कुर शकता किन्तु वो भी लीला देखिया ठोरा उन्होंने भी ये लीला देखिया है किन्तु उसको पुर्ण रूप से वर्ण नहीं कर पाए नरसया दोड़या रसको नर्शी मेता तो इस रसको पाने के लिए दोड़े है बानी करे पुकार उन्होंने श्रीकृष्ण जी की ब्रज लिला की वानी बहुत कुछ बताईए रस जाए हुआ अंदर किन्तु रास लिला के लिए उन्होंने जैसे ही प्रवेश करना प्रायत्म किया तो उनको कुछ और ही दिखने लगा तो और क्या है उसके विश्य में उसरे प्राण जी समझा रहे हैं कि रस जाए अंदर हुआ आड़े दर्वाजे चार तो यहां चार दर्वाजे हैं उनके लिए बेवरान रुप बन गए तो चार दर्वाजे के दर्वाजे को कुछ महापुरुष अपने अभिमत के अनुसार कहते हैं स्थूल शुक्ष्मकारण और महाकारण जैसे यह शरीर है इसमें दिखरा यह स्थूल है इसको चलाने के लिए कुछ ग्यानिंद्रियां मन बगरे मिल करके तो स्थूल शरीर का निर्मान करते हैं तो उनमें से फिर स्थूल शरीर के बाद में स्थूल शरीर पायार होता है तो कुछ मानवावों का कारिय बड़ा बढ़िया होता है तो कुछ मानवावों का कारिय यह थोड़ा सा कमजोर होता है तो यहाँ पर नर्शी मेता ने किया बहुत बड़ा कारी किन्तो उनको अखंड लेला के दर्शन नहीं हो पाए तो उन्होंने प्रतिमि में लेला के दर्शन करके संकोच किया है तो बोलो स्री कृष्ण का ना यालाल की तो उन्होंने इस तरह से प्रतिविम लिला का दर्शन करके तो उन्होंने अनन्द प्राप्त किया फिर भी वो पूरी तरह से बता नहीं पाए तो थोड़ा उनको इसमें संकोच भी रहा तो हद के जीव बेहद की लीला देखी आठाओर तो उन्होंने ये लीला देखी है नरसया दोडा रस को बानी करे रे पुकार तो उन्होंने रस प्राप्त करने के लिए दोड लगाई और बानी पुकार किया मतलब उन्होंसे बानी ग्रंत अवतरित हुए रस जाये हुआ अंदर किन्तो रस तो अंदर चिपा हुआ था जैसे स्थूल सुक्ष्मकारण और महाकारण उसके बाद में आतम होती है तो रस तो उस समय ब्रमात्माओं के बीच में था किन्तो नर्शी मेता उसको अनभब नहीं कर पाए तो उसके लिए कहते हैं तो नर्शी मेता ये सारा कुछ वरनन नहीं कर पाए तो ये चार दर्वाजे आड़े रहें उनको स्थूल सुक्ष्मकारण और महाकारण ये भी कहा है किन्तो इसके साथ में दूसरी बात ये भी है रस प्राप्त करना हो तो मनुश्य कवमे सस्वजग रहना पड़ता है तो उसमें एक ये हो सकता है कि नर्षी मेता ने काफी प्रैट्न किया फिर भी उनको इतना सरलता नहीं मिली शरलता से कुछ मिला नहीं तो इधर रासलीला को तो जिन जिन लोगोंने भी देखा वो प्रतिबिमित रूप में देखा तो उन्होंने वही शुख वही अनन्द प्राप्टा करना चाहा तो ये फार्थम में ये है कि नर्शी मेता रास लिला का पूरन रूप से वरन नहीं कर पाए इसलिए जितना उनको ख्याला है उसे सबसे ब्रेजर मंडल का दर्शन किया द्वार इन बेहद के लहरें आवे सीतल बेहत के द्वार में ये तो प्रेम की लहरें सीतल शीतल आजाती है बहती है सो इता खड़ा हो लेवईं तो जो इस दुनिया में रहा करके भी थुड़ा कुछ तो परण कर पाए रास की प्रेम, रास की सुगंदी उसको उने थोड़ा सा ग्रहन कर लिया इन दरवाजे नरशयां तो नरशयां इस प्रेम के द्वारशे आगे बढ़ने के लिए प्रयत्न कर रहे थे प्रेमे लपटाना किन्तो उस समय वो स्वैमी प्रेम में मस्त हो गए लीला पिछले साथ में सुखले समाहाना तो पिछली बार जब व्यवस्ता हो ये तो उसमें सब संत महापुरुष पहुंचे हैं तो उस समय तो यहां से मंद से तो पिछले मतलब प्रतिविम में लीला के वेदरिजा सकीया है उन लोगों ने भी सुख लिया है तो उसी सुख का वरनन नर्शी मेता ने भी थोड़े से शब्दों के द्वारा किया लीला सुके वरनन करी सुकदेव जी ने जो लीला के वरनन किया है ब्रज राश अब खाना ब्रज और राश दोनों लीलाओं को दिव्य बताया है बेहद की बानी भी ना किन्तो बेहद की बानी ये बेहद का एग्यान नहोंने से ठवर ठवर बंधाना किसी चीज को कुछ स्पश्ट कर रहे हैं तो वो पूरी तरह से कर नहीं पा रहे हैं ना तो ये क्यों ऐसे वर्नवे क्यों कहे पंचा द्या आए नहीं तो अथवा अन्य था तो मेरा इस प्रकर से आप सबको कहने का भी नहीं बनता और नर्शी मेता ने शुकदेब जी ने जो कुछ वर्नन किया तो वो तो पांची अद्यावी में वर्नन है तो इतना आनंद इतना आनंद ऐसा ये विशय है तो वो थोड़े समय में इसमें कुछ फरक पढ़ने वाला नहीं है तो यदि कोई ये समझें कि शुकदेब जी ने वर्नन किया तो रास में पांच अद्यावी तो हाई ही तो यहाँ पर स्री प्राण्याजी का रहें कि देखो तो ये किसी ने किसी प्रकार का सडियंत्रा तो पांच अद्याई ये कैसे पांची अद्याई में ये कैसे बताया जा सकता है ये इतना ज्यादा वर्नन, इतना रास का, इतना लंबा वर्नन, इतना अनन्द की बातें वो पांच अद्याई में सिमर्ती नहीं है तो शुकदेव जी ने थोड़ा सा परिक्षित के प्रश्न करने के बाद में फिर वो ज्यादा कुछ बताई नहीं पाए जो उनको लगा अंदर से जो शक्ति कहा रही थी वो अभी उनके पास में नहीं है तो कहते हुए उनको जितना अनन्द आया था उसमें से थोड़ी थोड़ी बात है उस समय उन्होंने कह दी तो इसलिए पाँच अध्याय बनाए इस रस को छोड़ करके दूसरे बचन है मुका कार्यों नजाई तो बांकि दूसरे बचन तो कुछ बताई नहीं सकते तो रास का वरण तो कितना होता करोणों गरंथ बन जाते इसलिए यह कह रहें होबे असकन्द 12 से ते 12 से वो बहुत कुछ ज्यादा होता इत Alle को घंग या तो करोणों गुना ज्यादा हो जाता पर क्या करें आग्या इतनी किन्तु जिसको जितना आदेस है वो उतना ही काम कर शकते हैं तो अग्या इतनी ही हुई बस नहीं आने तो उनके बस में वो बात नहीं हुई कहां गटना नहीं हुई कहां से कौन आ रहा था कौन जा रहा था तो ये सारा उनके बस की बात न रही ना हुई जाहर या मुख तो सुक्देव जी के मुखार बिंद से ये बात जाहर नहीं हुई उनको ये समझ करके कहने के इच्छा तो बहुत हुई कलप या दुखान तो वो याद करकरके बहुत दुख्यत हुए कलपने भी लगे कंपमान हुए कलकलिया उनका सरीर भी कापने लगा तो फिर भी वो बड़ा रिदाय को बड़ा द्रभीत बनाए कंपमान हुए कलकलिया रस गया या थे तो कमपमान हुए बड़े दुखी हुए थे तो वहीं से तो यह रस थला गया है तो यह दुख क्यों सहे सके रस जाए जा थे तो यह सारे सुख दुख बगरे इसका अनभव कौन करेगा तो इस समय तो थोड़ा अनभव इनको यह करवाना चाहिए तो इसके लिए कह रहे हैं तो शुकदेव जी कमपमान हुए कुछ बता नहीं पाए तो सो यह दुख क्यों सहे सके रस जाए जाती यह रस जाता तो वो बिलकुल ही उस समय कहा नहीं पाते यह तो क्या है कि लिला का भेद है और कलपान तो भेद होने से कुछ दो घटनाओं को तो एक ही घटना के रूप में अपर समझाया गया है बेहद सब्द कहेका था हरख अपार तो बेहद की लिला समझाने का मन में हरख था दरवाजा ना खोलिया रसर या सार किंतु तो यह रस कोई प्राप्त नहीं कर शका तो इसलिए आगे बहुत ज्यादा रास लिला का वरणन नहीं हुआ दरवाजा ना खोलिया रहा रस सार तो यह रस वैसे के सार रूप रस यह वैसे के वैसे बना रहा बना रहा तो यहां पर प्रतिविम लिला को एक मार्ग के रूप में समझाया है तो वो प्रतिविम लिला को समझें तब जाकर के उनको लगेगा कि है नहीं तो यह हद से बेहद बेहद से परे अक्षरातित का अनुभब करना तो यह सब के बस की बात नहीं है तो ये बात बेहद बाने के मादियम से समझा रहे हैं अब आगे का प्रशंग फिर आगे बढ़ाएंगे अभी के प्रशंग को यही रखते हैं तो आप सब मिलकर चल पाई दो रहें बेहद के सब्द केह का ताहर का अपार दर्वाजाना खोलिया रया रससार रया रससार बुलु स्रिक्रिष्न का नयालाल कीजे प्रणार